महम के निर्दली विधायक बलराज कुंडू ने बरौदा उप्चुनाओं में एंट्री कर ली है कुंडू ने भुपेंड हुड़ा और मौजूदा सीम अमनुहलाल खटर पर बरौदा हलके के लोगों के साथ मेराजनितिक चल करने का आरोप लगाया है महम से निर्दली विधायक बलराज कुंडू जी एक बार फिर सुर्खियों में है इस बार सुर्खियों में होने की वज़या ये है कि बरौदा उप्चुनाओं में अपनी ताकत दिखाना चाहते है कुंडू साब टोटल टीवी में आपका स्वागत है मेरा पहला सवाल ये है मैंने बरौदा हलके का दोरा किया बहुत सारी जग तकरीबन सभी जगए आपने पोस्टर लगवा दिए आपने लिखा है कि महम जा गया बरौदा कब जा गएगा क्या क्या कहना चाहते हैं हलके की लोगों को देखिए कथुरिया जी मेरा पोलिटिक्स में आने का उदेश से यही है जिस परकार सी ये राजनितिक लोग हमारे लोगों के साथ है कि एमोसिनल कभी चोदर के नाम पर कभी जो है जातपात के नाम पर कभी और दूसरी बातों के नाम पर जो ये वोट लेते हैं और उनको एमोसिनल बलेक मेल करके एक ऐसा दोर चलाया रहा है राजनीती का जिसे आम जन्मानस पिस्ता आ रहा है मैं उड़ा साब अगर चीप निश्टर बनते हैं सबसे पहले में उनको समर्थन देने का वोशना करता हूँ यहां ऐसा कुछ नहीं से उड़ा साब आज विपक्स के नेता हैं वो विपक्स के नेता ही रहेंगे एक विदायक और बनता है तो मैं इस बात के लिए उनको जागर्थ करूँगा दूसरी तरफ आज हमारे माननीय मनोरलाल खटर जी मुझे पता लगया कि कल वो बोलके गए हैं कि जब तक नया विदायक नहीं आता मैं हूँ बड़ोदा गाय मिले मैं लोगों को बताना चाहता हूँ जरा खटर साब से ये पूछो छे साल से कितनी बार उनन बड़ोदा की सुद बुदली है मैं लोगों को ये बताना चाहता हूँ इनसे जो लेना चाह आप लेना चाहते दो महीने में ले लेना कोई पूछने वाला नहीं है वहाँ पे फिर क्योंकि मैं आपको यह बता दूँ चारीश हमेले हैं बीजेपी के मेरे साथी हैं मैं इस पार्टी से संबंद रखता था सभी से मेरे पुराणे संबंद हैं सारे अंदर की अंदर घुट रहे हैं और जिस परकार से आज उनके अं मंगने आया हूं एक और ग्यारा बनकर हम आपकी लड़ाई लडेंगे आप अपने जैसा कोई कैंडिडेट कोई आदमी चाहते हैं जो विवस्ता से जो उन चीजों से लड़े जिनको हम अच्छा नहीं मानते राजनीती में मैं वह चाहता हूं जो राजनीती को बिजनेस य आपके साने पहले मैं एक मंच मैंने बना लिया है जन सेवक मंच मैं पूरे परदेश में ऐसे लोगों को उस मंच पर इखटा करूंगा जिनका राजनीती में उदेशे जनता की शेवा करना है और उसी के मादम से मेरी शुरुवात मैं बरोदा चुनाव से करने जा रहा हू मेरे पास कोई बरोदा के लोगों को मैं जागरूप करूँगा अगर उनको ये बात समझ में आती है और उनको ऐसा लगता है कि जो मैं कहरा हूँ वो सही है तो निश्यत रूप से अगर वो मुझे ऐसा कोई कंडिडेट बरोदा का बेटा देते हैं तो मैं उसके लिए कंद विदान सबा में इनके हकी, किसान की, बेरोजगार की, गरीद की, करमचारी की, छोटे वेपारी की, सब की लड़ाई लड़ेंगे, ये मैं उनको जागरत करूँआ, लेकिन मेरा पहला उदेश है, मेरा पहला टार्गेट, मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरा सबसे पहला ट चीज़े होती है, रातो रात सब कुछ बदल जाता है, बरोदा के लोग इस बात से आश्वस्त रहें के बलराज कुंडू कोई फिक्सिंग नहीं करेगा, मैच में, मैंने समर्थन दिया था कि इमानदार सरकार को, इमानदार मुख्य मंतरी को, मुझे यह नहीं पता था कि यहां इतने बड़े-बड़े घुटालों के साथ उनको पूर्ण रूप से मुख्य मंतरी जी का अशिरवाद प्राप्त, मुझे भारती जनता पार्टी से कोई शिक फुक्रे खाड़े पर्सों के पेपर में फरीदाबाद जी इतनी बड़ी खबर चपी है, 2017 से 19 के बीच में, दो साल के अंदर फरीदाबाद नगर निगम के अंदर 50 करोड रुपे की फरजी पेमेंट नगर निगम अर्बन लोकल बोड़ी में, जिसके मुख्य मंतरी जाता हूं, सरकार बनते ही, थोड़े ही टाइम हुआ था, आपने जिस तरह के अरोप लगाए बोचाल आगे था हरेना की राजनीती में, और बीजे पी एक तरह से घिर गई थे, जिस तरह के अरोप आपने लगाए थे, आपने डॉकुमेंट्स भी दिये, चीनी मिलों में क इस परकार के गोटालों को बगर कोई इनकुवारी कराए वे कलिंचिट देने का काम किया है।